स्वागत है आपका National Dastak में, मैं हूं आपके साथ फरहीन सैफी। राजनेता हमेशा से ही जनता को लूटते हुए आए हैं, कभी विकास के नाम पर और कभी रोजगार के नाम पर। अब ऐसा ही मामला गुजरात से आया है, जहां पर करीब 6000 करोड़ रुपए का कोयला घोटाला हुआ है। बीते 14 साल में गुजरात सरकार की कई एजेंसियों ने राज्य की स्मॉल और मीडियम लेवल इंडस्ट्रीज को कोयला देने के बजाय इसे दूसरे राज्य के उद्योगों को ज्यादा कीमत पर बेचकर 5000 से 6000 करोड़ रुपए का घोटाला किया है। मतलब जिन इंडस्ट्रीज को उन्हें कोयला पहुंचाना था, उन्होंने उन्हें पहुंचाने के बजाय ज्यादा मुनाफा पाने के लिए दूसरे राज्यों के उद्योगों को ज्यादा कीमत पर बेच दिया। कोल इंडिया के अलग-अलग खदानों से निकाला गया कोयला उन उद्योगों तक पहुंचा ही नहीं जिनके लिए उसे निकाला गया था। आपको बताते चले कि कोल इंडिया भारत और विश्व में भी सबसे बड़ी कोयला खनन कंपनी है। ये भारत सरकार के पूरे स्वामित्व वाली कंपनी है, मतलब ये कंपनी भारत सरकार के द्वारा चलाई जाती है, जो कोयला मंत्रालय भारत सरकार के अंडर आती है। अब ऐसे में कोल इंडिया के ऊपर लगे आरोप सीधे सरकार पर सवाल खड़े करते हैं कि जब ये कंपनी सरकार के अधीन है तो फिर इसमें घोटाला कैसे हुआ, कैसे कोयला मंत्रालय की नाक के नीचे इतना बड़ा घोटाला हो गया लेकिन उन्हें पता ही नहीं चला। तो ऐसे में लोग सरकार से सवाल क्यों ना करें, जब कोयला मंत्रालय के द्वारा खनन का काम होता है तो फिर जो कोयला खनन से निकाला गया वो राज्य के बाहर कैसे चला गया। अब तक कोल इंडिया की खदानों से गुजरात के व्यापारियों, छोटे उद्योगों के नाम पर 60 लाख टन कोयला भेजा गया। इसकी औसत कीमत तीन हजार रुपये प्रति टन के हिसाब से 1800 करोड़ रुपए होती है, लेकिन इसे व्यापारियों और उद्योगों को बेचने के बजाय 8000 से 10,000 रुपये प्रति टन की कीमत पर दूसरे राज्यों में बेचकर कालेबाजारी की गई। दस्तावेजों में जिन उद्योगों का नाम पर कोल इंडिया से कोयला निकाला गया, जिन उद्योगों को लिस्ट कोल इंडिया के पास थी, जिनके नाम पर कोयला खनन किया गया, वो कोयला उन तक पहुंचा ही नहीं, बल्कि उनके नाम पर दूसरे राज्य के उद्योगों को भेज दिया गया। और जिन एजेंसियों के नाम लिस्ट में थे, असल में उनका कोई पता ही नहीं था। जो पता लिस्ट में लिखे गए थे, जमीन पर वो उद्योग थे ही नहीं। उनमें से ज्यादातर फर्जी थे, क्योंकि जो पते कंपनियों के द्वारा लिखे गए थे असल में वो मौजूद ही नहीं थे। किस तरह से ये पूरा फर्जीवाड़ा चलाया जा रहा था, दैनिक भास्कर अखबार के द्वारा की गई जांच पड़ताल में उद्योग में जय जगदीश की एग्रो इंडस्ट्रीज को लाभार्थी दिखाया गया था। लेकिन जब जगदीश चौहान से इस बारे में बात की गई तो उन्होंने बताया कि मुझे तो ये भी नहीं पता कि हमें सरकार से कोई कोयला भी मिलता है, अभी तक इस बारे में हमसे कोई संपर्क नहीं किया गया, हम तो स्थानीय बाजार से कोयला खरीदते हैं। ये बात खुद जगदीश ने दैनिक भास्कर से बात करते हुए कही। किस तरह से लोगों के नाम पर कोयला खनन किया गया, जबकि उन्हें तो इस बारे में कुछ पता ही नहीं था। उन्हें तो ये भी नहीं पता कि सरकार की तरफ से कोई कोयला भी मिलता है।
जब वो खुद स्थानीय बाजार से कोयला खरीदते हैं तो फिर उनको कैसे बताया गया कि उन्होंने coalcompany के द्वारा खनन किए गए कोयले का लाभ मिला है। इतना बड़ा घोटाला गुजरात में हो गया, लेकिन सरकार को पता ही नहीं लगा कि ये कैसा हो गया। इसी तरह A and F dehydrate foods के शानू बदामी ने कहा, ऐसे कोई कोयले का जत्था हमें कभी नहीं मिला। हम अपनी जरूरत का ज्यादातर कोयला जीएमडीसी की खदानों से खरीदते हैं या हम आयातित कोयला खरीदते हैं। कोयला अब हमारे लिए महंगा पड़ता है, जबकि इनका भी नाम उस लिस्ट में शामिल था जिसमें कहा गया कि इनको भी सरकारी कोयला खनन से लाभ मिला है। जब गुजरात से अधिकारियों से इस घोटाले में सवाल पूछे गए तो उन्होंने साफ पल्ला झाड़ लिया कि उन्हें इस बारे में कुछ नहीं पता। देखिए उन्होंने क्या कुछ कहा। मुख्य सचिव पंकज कुमार का कहना है कि ये पूरा मामला उद्योग विभाग से जुड़ा है। मेरे संज्ञान में ऐसी कोई बात नहीं आई। उद्योग विभाग के अधिकारी और कमिश्नर से पूछेंगे तो पता चल पाएगा। जब उद्योग कमीशन से बात की गई तो उन्होंने क्या कुछ कहा, आपको दिखाते हैं। पहले ये नीति उद्योग कमीशन कार्यालय के अधीन थी, अब ये एमएसएमई कमीशन के अधिकार क्षेत्र में है। किस तरह से सब अधिकारी एक दूसरे पर बातों को डाल रहे हैं। जब एमएसएमई कमिश्नर से बात की गई तो बाकियों की तरह इन्होंने भी अपना पल्ला झाड़ लिया। उन्होंने कहा कि ये नीति हाल ही में लागू हुई है, पर मैं यूपी का चुनाव व्यवस्था देख रहा हूँ, इसलिए कुछ खास नहीं कह सकता किस तरह से ये फर्जीवाड़ा चलाया जा रहा था, लेकिन ना तो सरकार को और ना ही किसी अधिकारी को इसकी खबर लगी। अब आपको इतिहास के कुछ पीछे ले चलते हैं। टू जी घोटाला तो आप सबको याद होगा, जिसमें यूपी सरकार में टेलीकॉम मिनिस्टर रहे ए राजा और डीएमके नेता कनिमोझी समेत इस मामले में 35 लोगों को आरोपी बनाया गया था, जिसमें विपक्ष में बैठी भाजपा ने न सिर्फ संसद में हंगामा किया बल्कि पूरे देश में सरकार के खिलाफ माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। विपक्ष के द्वारा इस मुद्दे को इतना उछाला गया कि ये मुद्दा कोर्ट में पहुंच गया, लेकिन इसके छह साल की लंबी लड़ाई के बाद कोर्ट में इस घोटाले का पर्दाफाश हुआ। अदालत में साबित हुआ कि टू जी घोटाला कभी हुआ ही नहीं था, बल्कि वो एक झूठ था। लेकिन अब देखना यह है कि गुजरात घोटाले में जो मौजूदा सरकार शामिल है उसको कब तक सजा हो पाएगी। गुजरात घोटाले में जब दैनिक भास्कर ने सरकारी विभाग के अधिकारियों, कोयला ट्रांसपोर्ट सिस्टम से जुड़े अधिकारियों से कोयले के गायब होने की हकीकत का पता लगाने की कोशिश की तो सभी ने नो कमेंट कहकर चुप्पी साध ली। अब ऐसे में क्या समझा जाए कि इतना बड़ा घोटाला हो गया और हमारे सरकारी अफसरों को कोई खबर ही नहीं, या यूं कहें कि पूंजीपतियों को फायदा पहुंचाने के लिए पूरे प्लान के साथ इसे कराया गया था।
अब एक नजर लालू यादव के चारा घोटाले की तरफ भी डाल लेते हैं। चारा घोटाला बिहार राज्य के सबसे बड़ा भ्रष्टाचार घोटाला था, जिसमें पशुओं को खिलाए जाने चारे के नाम पर करोड़ों रुपए की फर्जीवाड़ा किया गया था। सरकारी खजाने की इस चोरी में कई अन्य लोग भी शामिल थे, उसके साथ-साथ पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद भी शामिल थे। इस घोटाले की वजह से लालू यादव को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा भी देना पड़ा था। ये घोटाला 1986 में हुआ था, मगर मामला लगभग दो दशक तक चलता रहा और उन्हें जेल जाना पड़ा। तो क्या गुजरात में जो कोयला घोटाला हुआ है, बीजेपी सरकार अपना इस्तीफा देगी या उसे बहाना बनाकर इधर-उधर कर देगी, जैसे अभी तक वो गुजरात में कोयले घोटाले को छुपाती आई है। आपके इस मुद्दे पे क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए national Dastak.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।